कहा जाता है कि पर्यटन उद्योग कच्चे धागे में पिरोए हुए मोतियों की माला की तरह है कि एक छोटा सा झटका लगा, पूरी तरह से माला बिखर जाती है। अब ऐसे में जब ताजमहल, जो हिंदुस्तान में टूरिज्म का गेटवे है, वहां अगर उससे विवाद जुड़ते हैं तो टूरिज्म पर क्या असर पड़ेगा, या ये जो तमाम जो कहा जाए विवाद चल रहे हैं और ताजमहल की जो ऐतिहासिक पहचान को लेकर जो दो पक्षों में जो झगड़ा चल रहा है, ये तथ्य सामने आने चाहिए या नहीं आने चाहिए? टूरिज्म इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग क्या सोचते हैं? हमारे साथ ऐसे तमाम गाइड हैं जो लगातार कंट्री हेड से लेकर यानी राष्ट्राध्यक्षों से लेकर दुनिया के एक से एक बड़े वीवीआईपीओ को वो ताज का दीदार कराते हैं, उनसे उनसे डिस्कस करते हैं कि उनके मन में क्या चल रहा है। नितिन जी, क्या लग रहा है? तमाम आपने भी कंट्री हेड को घुमाया है, तमाम वीवीआईपीस को, ये टूरिज्म को लेकर आपको के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जो ताज के तमाम से जुड़े हुए तमाम विवाद हैं उनको लेकर आपके मन में क्या चल रहा
जी, मैं मेरा कहना यही है कि ताजमहल जो है वो पूरी दुनिया में प्यार का प्रतीक के रूप में फेमस है और इसलिए जितने भी लोग यहाँ ताजमहल घूमने आते हैं, जो भी चाहे वो राष्ट्राध्यक्ष हों या आम पर्यटक हों, वो सभी मन में ये एक छवि लेके जाते हैं कि यहाँ पे जो है एक प्यार के सिंबल को देखने के लिए आए हैं।
है?
तो जिस तरीके से चीज़ों को कंट्रोवर्शियल किया जा रहा है, उसका सीधा सीधा इम्पैक्ट यहाँ आने वाले समय में टूरिज़्म पे पड़ेगा, क्योंकि कोई भी पर्यटक जब घूमने जाता है तो वो उस जगह जाना चाहता है जहाँ शांति हो और प्लेजर और जॉय के लिए जाना चाहता है।
हम्म, हम्म।
और जब हम यही चीज़ें उससे छीन लेंगे, इसको कंट्रोवर्शियल बना के, तो उसके बाद में सीधा सीधा उसका असर जो है वो पर्यटकों की संख्या पर पड़ेगा, वो यहाँ नहीं आना चाहेगा।
तो क्या लगता है नकारात्मक माहौल बनेगा अगर इस तरह के विवाद जुड़ेंगे, एक के बाद एक विवाद?
देखिए देखिए जहाँ तक मेरा नाम राजीव है, अगर इस तरह के विवाद या कंट्रोवर्सीज होंगी तो निश्चित रूप से पूरे विश्व में एक नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा इस बात का।
आ? हम्म, हम्म,
लेकिन मेरा कहना ये भी है कि बहुत वर्षों से ताजमहल की नींव पे क्या असर हो रहा है, एनवायरनमेंट का हो या बाकी और जैसे नीरी है, नीरी एक अपने आप में एजेंसी है जो ये ये कर रही है, इनके सारी देखभाल करती है।
हम्म, संस्था है, जी जी,
लेकिन मुझे मेरा मानना यह है कि इस वजह से नहीं कि कोई कोर्ट में केस लेके आ रहा है या कोई भी चीज़ लेके आ रहा है, लेकिन इस वजह से, से कि उनकी नींव पे, उसके बेस पे क्या फ़र्क पड़ रहा है, क्या क्या इतने पर्यटक बढ़ते जा रहे हैं, उसकी वजह से भी क्या फ़र्क पड़ रहा है, वो उस इस वजह
हाँ, हम्म। इस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको लगता है कि कमरे खोले जाने चाहिए, 22 कमरे खोले जाने चाहिए कि ताजमहल की जो कहा जाए जो बुनियाद रखी हुई है वो उसका लेवल क्या है, वो कमजोर पड़ी है या क्या इफेक्ट पड़ा है समय के साथ?
कमरे खोले जाने चाहिए या बाईस ही बाकी और चीज़ें भी देखनी चाहिए। बिल्कुल, ये देखिए, अगर हम ये देखें कि जैसा कि कहा जाता है कि पूरी ताजमहल की बुनियाद कुओं के ऊपर है।
हम्म,
अब किसी टाइम में यमुना बिल्कुल दीवार, ताज की दीवार से लग के चलती थी, आज उसका लेवल बहुत आगे बढ़ गया है, मतलब पानी की कमी हो गई है।
हम्म, हम्म।
और वो अभी से नहीं है, मैं बचपन से उस चीज़ को देख रहा हूँ कि पानी की कमी है और पीलापन भी लगातार बढ़ रहा है।
पीलापन भी बढ़ रहा है लगातार।
तो वहाँ पे क्या फ़र्क पड़ा है, क्योंकि कमरे या नीचे बेसमेंट्स नहीं खुले हुए हैं, उसकी वजह से इस बात पे भी सर, सरकार को ध्यान देना चाहिए।
हिस्टोरियन कहते हैं कि उन्नीस सौ चौंतीस में आखिरी बार खोला गया है ऑफिशियल तौर पर। वो हमारे पास पिक्चर्स भी हैं कि जब एएसआई के अधिकारी नीचे उतरे हुए हैं और तमाम जो कमरों का निरीक्षण कर रहे हैं, हाथ में एक टॉर्च है, ये तस्वीर भी हमारे यहाँ चल रही है। तो क्या लग रहा है ये चीज़ें अब एक बार फिर से अगर कोर्ट इसकी इजाज़त देता है, सर्वे की इजाज़त देता है, तो क्या लगता है इससे आप इसको कैसे देखते हैं? पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हटकर एक, एक टूरिस्ट इंडस्ट्री से जुड़े हुए नाते होने के नाते आप क्या लगता है आपको ये विवाद किधर जा रहा है?
इसके हिसाब से तो ये होना चाहिए कि टूरिस्ट के हिसाब से तो उसको अट्रैक्शन मिलेगा और अच्छा जानकारी मिलेगी और घूमने की जगह मिलेंगे, बहुत अच्छा लगेगा इसका जो है।
आपको लगता है कि ये खोले जाने चाहिए और ये सच्चाई बाहर आनी चाहिए?
हाँ बिल्कुल खोले जानी चाहिए, आनी चाहिए, पूरी सच्चाई बाहर आनी चाहिए सबके लिए, सबको मालूम पड़ना चाहिए इसके अंदर क्या है, कैसे है, सबको दिखना चाहिए।
हम्म। आपको लगता है कि एक लोगों, कुछ लोगों का ये कहना है कि, कि इसकी जो कहा जाए जो सेकुलर छवि है, सिंबल ऑफ लव है, ये प्रभावित होगी। तो एक तबका ये भी कहता है कि भाई जो भी चीज़ें क्यों बहस का मुद्दा बनाया जाए, सच का सच जो भी हो, जो भी फैक्ट्स हो वो निकल के
नहीं, इससे कोई ऐसा इससे कोई ऐसा असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि ताजमहल एक अलग चीज़ है और उसको राजनीति देना एक अलग बात है, इसलिए इसको जो मोहब्बत है मोहब्बत ही रहने दें, ना कि उसमें राजनीति डालें।
हम्म। हम्म। तो आप क्या मानते हैं, आपको, आपको क्या लगता है आपके हिसाब से ये ताजमहल में के जो 22 कमरे हैं और इसको कहा जाता है कि ये जो रिलीजियस बेसिस से जुड़ी जो जानकारी है वो सामने आनी चाहिए?
हाँ, जो भी जानकारी सबको मालूम पड़नी चाहिए, चाहे रिलीजियस हो, चाहे आर्किटेक्चरल हो या जानकारी हो, हिस्ट्रिकल हो, जो भी मालूम पड़ना चाहिए।
आप क्या लगता है कि आपके हिसाब से क्या चल रहा है ताजमहल में इस समय ता, ताजमहल सुर्खियों में है और जो जिन वजहों से सुर्खियों में वो भी आप समझ रहे हैं किन वजहों से, आपके हिसाब से क्या चल रहा है, क्या होना चाहिए?
मैं आदेश मिश्रा।
हम्म,
<clears throat> मेरे हिसाब से कोई भी चीज़ हिडन नहीं होनी चाहिए।
हम्म,
जो समाज में भ्रांतियाँ फैल रही हैं उनका समाधान होना चाहिए।
हम्म।
इन बाईस कमरों को खोल के उनकी रिकॉर्डिंग करा के पब्लिकली उन्हें दिखा देना चाहिए कि यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ ताजमहल है, एक इस्लामिक स्ट्रक्चर है, मोहब्बत का की इमारत है। और इससे
अगर इसमें निकल के आ जाता है कि मानो ये शिवालय है, इससे जुड़े हुए चीज़ें, तो क्या रहता है आपके हिसाब से ये चीज़ें ठीक है?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कुछ भी होगा।
हाँ।
ऐसे सिर्फ ये एक भ्रम है, भ्रांतियाँ हैं, उनका समाधान आवश्यक है, क्योंकि किसी भी समाज में किसी भी व्यक्ति के दिमाग में इस तरीके की चीज़ नहीं रहनी चाहिए, क्योंकि क्यों लॉक किया हुआ है उसे, हिडन क्यों किया हुआ है, उसको खोलिए, उसे दिखाइए, पब्लिक को भी दिखाइए, टूरिस्ट के लिए भी ओपन कर दीजिए।
टूरिस्ट के लिए ओपन कर दिया।
बिल्कुल।
आपको, आप भी थोड़ा आगे आइए, क्या लग रहा है लगातार कभी भगवादारी को प्रवेश को लेकर विवाद, कभी अब मामला ये चीज़ें पॉलिटिकल होते होते अब ये जुडिशरी से जुड़ चुकी हैं, तो क्या लग रहा है आपके हिसाब से ये सारी चीज़ें किधर जा रही हैं? एक टूरिस्ट गाइड होने के नाते आपको लगता है ये चीज़ें किधर जा रही हैं, क्या सही हो रहा है या नहीं हो रहा है?
देखिए, सही भी हो रहा है और नहीं भी हो रहा है, दोनों बातें इसके अंदर आती हैं। अगर आप सामाजिक लेके जा रहे हैं, एक धर्म के उसमें लेके जा रहे हैं तो ये गलत है। अगर आप वैसे देखेंगे तो एक कोर्ट के थ्रू हम लोग काम कर रहे हैं और जो भी हो रहा है कोर्ट के थ्रू हो रहा है और खुलता भी है तो भी अच्छा भी है, क्योंकि जी हाँ जी हाँ जी हाँ
आपको लगता है जो हिडन फैक्ट्स हैं या किंवदंतियां हैं, जो चर्चाएं हैं, जो अनऑफिशियल चर्चा, उन पर विराम लगेगा?
डेफिनेटली लगेगा सर, डेफिनेटली लगेगा ये।
हाँ? हाँ।
और टूरिज्म को बढ़ावा भी मिलेगा, ऐसी बात नहीं है कि लोग सोचेंगे अंदर क्या है। अक्सर आप यूट्यूब पर जाकर देखेंगे, आपको देखने को मिलेगा कि बाईस कमरों में ये है, सोना है, चांदी, कई तरह की बातें आती हैं, मैं देखा इस तरीके का मैंने भी। लेकिन जो खुलेगा तो डेफिनेटली वो अंदर क्या है मालूम पड़ेगा लोगों को। प्लस एज ए गाइड हम लोग अंदर भी जाकर देखेंगे और क्लाइंट को हम एक्सप्लेन भी करेंगे, दिखाएंगे भी, तो हमारे टूरिज्म में एक प्लस पॉइंट रहेगा मेरी समझ से।
कहते हैं कि पर्देदारी ज्यादा होती तो उत्सुकता ज्यादा हो जाती है, उस जानने की उत्सुकता ज्यादा बढ़ जाती है। इस पर्देदारी को खत्म करने का समय आ गया है।
ये इस पर्देदारी को ख़त्म करने का समय तो आ गया है, क्योंकि जिस तरह से चीज़ें चल रही हैं उससे बाद में लोगों का ये भ्रम तो दूर करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो चीज़ें जिस स्तर तक पहुंच गई हैं। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा कि जिस तरीके से इसको कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है, इसको एक धार्मिक रंग दिया जा रहा है, तथ्यों की, हाँ, उसमें तथ्यों की कोई बात ही नहीं कर रहा, क्योंकि सबने ये खुलने से पहले ही तय कर लिया है कि उसके अंदर क्या मिलेगा, ठीक है।
तथ्यों की जानकारी सामने आनी चाहिए, ना कि उस पर राजनीतिक रोटियां सेकी जाए।
तो इसका सीधा सीधा एक ही उनका जो मंतव्य है वो ये है कि वो ये इसको साबित करना चाहते हैं किसी भी तरीके से कि ये एक शिव मंदिर था, ठीक है। और जिससे और जहाँ ये उनको कोई भी एक चीज़ मिली जिसके ऊपर वो अभी उनके पास में कोई भी तथ्य नहीं है, सिर्फ एक पी एन ओक की जो किताब थी ट्रू स्टोरी ऑफ ताज, वहाँ से उन्होंने उसको उठा के जब से पहले उन्होंने ये थीसिस दी कि ये तेजो महालय था, जबकि इस तरह का कोई अभी तथ्य नहीं मिला है, तो इसको बेवजह कंट्रोवर्शियल नहीं बनाना चाहिए। और
अच्छा, आपके हिसाब से लगता है कि इसको कंट्रोवर्सी विवाद क्रिएट किया जाए और उससे टूरिज्म प्रभावित हो।
हाँ बिल्कुल हंड्रेड शत प्रतिशत विवाद क्रिएट किया जाए।
लेकिन तमाम जो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं, किताबों का जिक्र किया गया है याचिका में, उन तमाम जो कहा जाए पत्रों का जिक्र किया गया है कि जब एक राजकुमार के तौर पर औरंगजेब अपने पिता शाहजहां को लिख रहे हैं, और तमाम उस समय की फारसी में लिखी हुई चिट्ठियां हैं, ये सारी चीज़ों को आधार बनाया गया है याचिका में। तो आपको क्या लगता है, जब आप एक, एक गाइड के तौर पर लोगों को जानकारी देते हैं टूरिस्ट को, तो क्या ये चीज़ें आप लोगों की चर्चाओं में रहती हैं? आप बताते हैं कि ये सारी चीज़ें इनमें कितनी सच्चाई है?
देखिए, जितना उस समय के से पत्र या इस तरह की चीज़ें मिली हैं, पत्राचार हुए हैं, वो तो फैक्ट है ही। अगर हमें ओरिजिनल पत्र मिलता है और वो कहीं किसी जगह पे कहीं आर्काइव में है तो निश्चित रूप से हमें उसे वो तथ्य मान के ही चलना चाहिए। लेकिन जहाँ तक अभी नितिन जी जैसा बता रहे थे कि पी एन ओ की किताब के हिसाब से उन्होंने ये एज्यूम किया या वाकई ये ऐसा कुछ है, ये अलग बात है, क्योंकि वहाँ पे तत्
कहा यह भी जाता है कि एक हवेली के बदले चार हवेलियां दी गई राजा जयसिंह ने, ये सारी चीजें
वो तो देखिए कुछ ना कुछ ऐसा रहा होगा, क्योंकि ये तो लिया ही गया है, शाहजहां ने की अपनी प्रॉपर्टी नहीं थी, लिया है, लेकिन उसके बदले में कुछ ना कुछ दिया होगा, कुछ ना कुछ दिया होगा।
कुछ ना कुछ दिया होगा। हाँ।
लेकिन क्या उस समय ये इमारत थी, ये अपने आप में अलग विषय है, ये अलग विषय है।
हम्म, ये अलग विषय है। यानी आपके हिसाब से, आप सभी लोगों के हिसाब से कि फैक्ट्स सामने आने चाहिए, लेकिन राजनीति नहीं होनी चाहिए। ताजमहल से जुड़े हुए ताजमहल के जो कहा जाए गर्भगृह में जो रहस्य दफन है वो निकल कर सामने आने चाहिए, लेकिन राजनीति नहीं होनी चाहिए, टूरिज्म प्रभावित होता है। आप लोगों का मुझे लगता है कि मजमून यही है।
बिल्कुल खुले दिमाग से बात होनी चाहिए जो भी है ना तो इस पर राजनीति होनी चाहिए ना धार्मिक विवाद होना चाहिए। जो भी बातें हैं वो खुले दिमाग से होनी चाहिए किसी एक पक्ष के या दो पक्ष की बातें ही नहीं है ये तो।
देखिए, बहुत कहा जाए बहुत ही मिच्योर मेच्योरिटी भरी बातें निकल कर सामने आई हैं, परिपक्व बातें। ये तमाम कहा जाए आपके जो एमिनेंट प्रोमिनेंट जो गाइड यहाँ हैं, ये बड़े बड़े जो कहा जाए वीवीआईपीस को ताज का दीदार कराते हैं। उनका कहना है कि सबसे ज़्यादा जो कहा जाए सेंटर पॉइंट में टूरिज्म रहना चाहिए, भले विवाद जुड़े हैं इस तमाम जो कहा जाए तथ्यों को लेकर, ऐतिहासिक तथ्यों को लेकर ये मामला अब हाईकोर्ट पहुंचा हुआ है, तो जो फैक्ट्स हिडन हैं वो सामने निकल कर सामने आए, लोगों को सच्चाई का पता लगे। लेकिन इस पर राजनीतिक जो कहा जाए विवाद खड़ा करने की कोशिश की जा रही है वो नहीं होना चाहिए, लेकिन जो तथ्य हैं, जो सच्चाई है, वो जरूर जनता को पता चलनी चाहिए। आगरा से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।